हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक है तो कैसे जानें। तो सबसे पहले आपको भी ब्राउज़र ऑन कर लेंगे और उस ब्राउज़र में सर्च करेंगे इनकम टैक्स। तो जब आपने यहाँ पे इनकम टैक्स सर्च किया तो आपके सामने जो सेकंड नंबर की वेबसाइट आ रही है home and income tax department, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जब आपने यहाँ पे क्लिक किया तो आपके सामने खुल के आ रहा है लिंक आधार स्टेटस। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज खुल के आएगा। कुछ पेज इस टाइप का खुल के आया, लिंक आधार स्टेटस। तो इंटर दी फॉलोइंग डिटेल, आपको यहाँ पे डिटेल डालनी है पैन कार्ड की और आधार कार्ड की। मीन्स यहाँ पे आपको पैन कार्ड का नंबर भरना है और नीचे आपको आधार कार्ड का नंबर भरना है। अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे फिल कर दिया तो आपको राइट साइड में कुछ इस टाइप का दिखने का मिलेगा व्यू लिंक आधार स्टेटस। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको दिखेगा your PAN is already link with Aadhaar. तो मीन्स आपका जो पैन कार्ड है वो आधार कार्ड से लिंक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जान सकते हैं कि आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक है या नहीं है। अगर आपके उसमें यही दिखा रहा है your PAN already link with Aadhaar, तो मीन्स आपका आधार कार्ड पैन कार्ड से लिंक है। अगर लिंक नहीं है तो यहाँ पे आएगा your PAN not link with Aadhaar. तो इस प्रकार से आप जान सकते हैं कि आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक है नहीं है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, अपने फैमिली मेम्बर के साथ भी शेयर कीजिए। तो दोस्तों आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। आपको हम इसी प्रकार की वीडियो देते रहेंगे, थोड़ा हमको सपोर्ट कीजिए जिससे कि हमको मोटिवेशन मिले।